हेलो गाईज में आपका अपना चोटा बाइब बावन केमरी बड़ा सो गईज आज के वीडियो में हम बात करेंगे ओवरफ्लो की हमारी कार्बूरेटर से बाइग में तो वीडियो बहुत ज्यादा इंट्रस्टिंग और वीडियो होने बाद यहीं वीडियो फुलास प्रक जरूर देखते रिखेगा तो चलिए गई में अगर देख सकते हैं हमारे वीडियो का जो पैट्रोल है वो वरफ्लो हो रहा है तो अगर आपके वाई का जो पैट्रोल है वो कुछ इस तरह से और फ्लोने लग जाता है तो सबसे पहले आपनी जो पैट्रोल टैप है उसको कर दें जिससे की एक बार के लिए आपका जो पैट्रोल का फ्लो है वो हो जाए हुँरू शुक्ष सबसे पहले हम ढाद करते हैं हमारी ओर्स्टलो के पाइप को सիजनी डिसक्त हो जाएगी कि इसके बाद गैज अब हम डिस्कनेक्ट करते हैं यह हुँ पाईप को इसको आप स्टोbles करिंसी बाहर आजाएगी अभी से रखते है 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 i'd me ऐस ओर इस वो इस और अदर साइड भी हमें उपन करना होगा हमारी 10M के बोर्ट को अचलिए सब्सक्राइब कर लेते हैं तो गैस अगर आपका निडल टाइप करबरेटर है तो आप अपनी इस निडल को एक क्लिंग क्लोथ के अंदर कवर कर के अच्छे साइड में रख दे क्योंकि इसके डैमेज होने के काफी जड़ा चंसी रहते हैं तो अभी से रखते हैं साइड में हम बाहर निकालते हैं हमारी गैस किट को यह आ चुकिए अभी बाहर उसके बाद गैस आप अपने करबरेटर को थोड़ा सा पूल करें तो यह इसलिए बाहर आ जाएगा अब हमारे जो कारब्रेटर है यह बाहर आ चुक है सब से पहले हम डिस्कном NormStase कर लएते हैं हमारी इस पाइप को अभी से रखते हैं साइड में लुड़ाइज और फ्लोइशक को सोलु करने के लिए हमए सब से पहले उपन करना होगा इस चेम्बर को उसके लिए हमें आपन करना होगा हमारी फ्रूप और अधर स्क्रूप को तो गाइस अभी जो हमारे ये चेमबर है ये इसली बहार आ जाएगा है तो गाइस मारे करवेटर के अंदर लगे रहती है मारे फ्लोट और फ्लोट के अंदर होती एक नीडल तो गईस हमारे ये नीडल है ये एजा वाल वर करती है ये पेटरोल के फ्लो को कंट्रोल करती है तो कुछ टेम त्वच्राने के विजिसे इसली बहुत नहीं घर पाती है ओर्ट विश्यू को सॉल्व करने के लिए हमें बाहर निकलना होगा हमारी फ्लोट इन को वो पाहर बहुत सो हमारी फ्लोट पीने भी बाहर आ चुकी है उसके बाद मर्जी फ्लोट है इसली बहुत आ जाएगा इसको भी रखते हैं साइड में हमारे फ्लोट ए इसके साइड में और उसके बाद गैज हमारी जो यह कार्बूरेटर असेम्बली है इसके अंदर खच्रा आ जाता है तो अमरी जो नीडल है यह अच्छी से वर्क नहीं कर पाती है हम क्लिन करते हैं हमारे कार्बूरेटर को हमारी पैट्रोल की हेल्प से और आप जितने भी होल्स हैं उनके अंदर आप अच्छी से पैट्रोल को लगा लें चलिए क्लिन कर लेते हैं हमारे कार्बूरेटर को तो गाइस कार्बूरेटर को क्लिटिन करने के बाद आप इसे एक क्लिटिन सर्फिस पी रख लें अधर्वाइस क्लिटिन का कोई भी बेनफिट नहीं होगा तो गैस अभी अदी इतने पार्ट है यह विल्कुल अच्छे से क्लिन हो चुके हैं यह आप देख सकते हैं लुकुल अच्छे से क्लिन हुए हैं सभी पार्ट तो गैस अब सबसे पहले हम इस्टाल करते हैं हमारे फ्लोट नीडल को हमारी float में तो ये simply ऐसे install हो जाएगी इसके बाद guys अब हम install करते हैं हमारी float को हमारे carburetor में तो इस तरह fix करने के बाद guys आप अपनी जो float pin है इसको install कर दें तो guys अभी हमारी float needle है ये बिल्कुल अच्छे से work करेगी तो guys अगर बात की जाए एक और important party तो guys हमारा जो ये chamber है इसके अंदर हमारी o-ring लगी रहती है कुछ टाइम उत्ताग है कि इसके cut on एक विज़े से जो petrol हो यहां से flow होने लग जाता है अगर आपकी proper condition में नहीं है तो आप इसे replace कर दें तो guys अब हम fix कर लेते हैं हमारी इस chamber को जिस तरह से open किया था उसी तरह ये close हो जाएगा so guys अब हम connect कर लेते हैं हमारी overflow की pipe को ये भी easily connect हो जाएगी और इसी तरह guys हमारी जो other pipe है इसको भी हम connect कर लेते हैं तो guys अभी हमारा जो ये carburetor है ये बिल्कुल ready हो चुक है तो चलिए अभी install कर लेते हैं इसे हमारी bike में so guys ये भी आप देख सकते हैं हमारे जो petrol tap है ये भी own है और हमारे बाइक कर बेटों से बिल्कुल भी petrol और फ्लो नहीं हो रहा है तो हमारे जो और फ्लो इस हुए वो बिल्कुल अच्छी से भी solo हो चुका है so guys इसी तरह आपने किसी वे कारवेटर बाइक के अंदर ओर फ्लो इसे को बिल्कुल इदिली solo कर सकते हैं मेरी चोटसी वीडियो आपको पसंद आयोगी मेरी चोटसी वीडियो आपको पसंद आयोगी अगर मेरी चोटसी वीडियो आपको पसंद आयोगी तो प्यार प्यारे कमेंट करिएगा वीडियो को लाइक करिएगा नई वीडियो बहुत दाने लग रही है बस कुछी दिनों में तक के लिए जैरियाना बंदे मासुना बाते उनकी होती जिन में होती कोई बात है मुझे आपने बनाया मेरी क्या उकात है